तो विश्वास करके छोड़ दिया और ले जा करके लड़की को तीन दिना कैंट बनारस वहाँ रखा था, तीन दिना बीत गया। और हम लोग सोचे कि भाई आ, आई नहीं लड़की हमारी, आई नहीं, और जो है कि तीन रोज हो गया। और इसके बाद जब हम लोग बेचैन हो गए तब उसके नाम पर गए charndrawak थाने पर।
हम्म।
charndrawak थाने पर गए साहब, जब लगे कुल बात करने, कुल बात पूरा हकीकत बताए, लेकिन बोला कि भग जाओ यहाँ से। हाँ क्या कर रहे साहब, लाचार हो गए, कहाँ जाएगी, कहाँ जाएगी भाई, कहाँ डिड़ियाएगी, अगर हम छोड़ देते हैं तो कहीं जहर खा के मर जाएगी, तो इसलिए हम साहब अपना लिए।
बिल्कुल। आपको पता चला कि ए, बिटिया के साथ ऐसा ऐसा हुआ है, यानी कि ए,
हाँ, पूरा पूरा पता चला। जब वो आए तो पूरा पता, पूरा हकीकत बताए, तो पूरी बात जान करके फिर भी हम अपना लिए, इसलिए कि भाई हमारे तन का जन्मा है।
हम्म। हम्म। बच्चा खून है अपना।
हाँ।
तो मीडिया भैया वाले लोगन का मन का साथ मिले।
हम्म।
वही में हाथ जोड़ के विनती करत हईला हमने।
हम्म।
मीडिया वाला भैया योगी नाथ मोदी नाथ जी से कहते हैं कि हम लोग को लोग के बात मेरी बेटी का मेरे नाती का नहीं आई और हमसे कुछ ना, हम बेटी नाथ हम जनता जनार्दन से भीख मांगे थे।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का Darshak News 24 में। बता दें कि आज हमारी मौजूदगी uttar pradesh के jaunpur जनपद के charndrawak थाना अंतर्गत hisampur गांव में है। इससे पहले हमने आपको खबरों में दिखाया था कि आपने देखा था कि किस तरह से एक बिन ब्याही मां जो अपने तेरह वर्षीय बच्चे को लेकर दर दर की ठोकरें खा रही है और अपने बच्चे को उसके बाप का नाम दिलाने के लिए तमाम जद्दोजहद कर रही है और साथ ही अपने बच्चे को उसका हक और अधिकार दिला, दिलाने के लिए तमाम जद्दोजहद कर रही है। और बता दें कि वो महिला एक बड़ी biraha गायक है और कला कभी छुपाई नहीं जाती दोस्तों। biraha का एक समय बहुत लंबा क्रेज हुआ करता था और बहुत इज्जत मिला करती थी, काफ़ी सम्मान मिला करता था उस समय। ए, लोग गायकी के माध्यम से, biraha के माध्यम से लोगों के मनोरंजन किए जाते हैं। लेकिन कुछ दिनों से कुछ ऐसी खबरें समाज में आ रही हैं जो पूरी तरह से लोगों को हैरान कर दे रही हैं। biraha जगत में एक लंबा कलंक लग रहा है, लंबा धब्बा लग रहा है। यानी कि अभी थोड़े दिन पहले ही आपने देखा था कि किस तरह से एक biraha गायक महान कलाकार sudai ram yadav ने अपने गांव की ही चचेरी बहन से शादी रचाया था। ठीक ऐसा ही मामला यहां पर देखने को मिला है कि किस तरह से एक kusum raj की पीड़िता जो कि biraha गायक है और दलित समाज से आती है, यहीं का एक biraha गायक rajesh yadav नाम का व्यक्ति उसकी ज़िंदगी में एंट्री करता है। उसके बाद उनके साथ उनको झांसा देते हुए संबंध बनाता है और यह कहता है कि मैं तुमसे शादी करूंगा। शादी का झांसा देते हुए उनके संबंध बनाता है और उसके बाद उनको एक बेटा भी होता है। उस समय वो उनको कहता है कि नहीं, तुम इस बेटे का अबार्शन करवा दो, बेटे को जन्म मत दो, मैं इसको नहीं स्वीकारूंगा। लेकिन उसके बावजूद कहा जाता है दोस्तों कि माता का दिल बहुत मोम होता है और माँ का जो दिल होता है वो बहुत कोमल होता है। माता कभी कुमाता नहीं होती, लेकिन कुछ माताएं ऐसी भी है जो कुमाता होने का परिचय देती हैं। लेकिन उस माँ ने अपने बच्चे को जन्म दिया। जन्म देने के बाद वो आज निरंतर अपने बच्चे को न्याय दिलाने के लिए कोर्ट कचहरी थाना अदालत के चक्कर लगा रही हैं, लेकिन शासन प्रशासन के कान में जूं तक नहीं रेंगी है और आज वो पीड़िता अपने न्याय के लिए दर दर भटक रही है। तो आज हम पुनः यहाँ पर उपस्थित हैं और आज बता दें कुछ बिरहा गायक कुसुम राज के माता पिता हमारे साथ हैं, तो इनसे जानने का प्रयास करते हैं दरअसल पूरा वाकया क्या था। चाचा क्या नाम हुआ आपका?
हरीशचंद।
गांव?
गांव hisampur, थाना charndrawak, जिला jaunpur.
थाना? जिला? चाचा जो आपकी बिटिया कुसुम राज के द्वारा बताया गया कि बिन बाप की जो यानी कि बिन पति की वो माँ बनी है, हाँ, यानी कि अपने बच्चे को आ, उसके बाप का नाम दिलाने के लिए दर दर की ठोकरें खा रही, क्या है पूरी कहानी?
कहानी यही साहब कि वो कार्यक्रम कराने के लिए ले गया हम लोग से।
अच्छा अच्छा।
हम लोग तो जानते थे नहीं कि ये कहाँ का है कहाँ का नहीं है, लेकिन दो कार्यक्रम के बाद वो आया तीसरे दिन हमारे घर और लड़की को लेके बोला कि चाचा और जो कि कुसुम बहुत बढ़िया बिरहा गाती है और इसकी आवाज़ बहुत बढ़िया है।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो हम बोला भाई ठीक है। तो बोला कि इसके साथ हम कार्यक्रम करेंगे तो समाज में बहुत सम्मान मिलेगा।
हाँ।
तो हम बोला साहब कि जो है कि ले जाइए और नहीं तो हम भी साथ में चलें।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। हाँ।
तो बोला कि नहीं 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 साथ में मत जाइए और तीन घंटा का हमें समय दीजिए और तीन घंटा में आपको लड़की हम शाम तक पहुंचा देंगे।
उसने कहा।
हाँ, तो विश्वास के ऊपर हम उसको लड़की के तो छोड़ दिए।
हाँ, कि कला को दबाया ना जाए।
हाँ, तो वो हमारे साथ अंतर विश्वास किया और ले आया, हम तो विश्वास करके छोड़ दिया और ले जा करके लड़की को तीन दिन कैंट बनारस वहाँ रखा था, तीन दिन बीत गया और हम लोग सोचे कि भाई आ, आई नहीं लड़की हमारी आई नहीं और जो है कि तीन रोज हो गया।
ओ।
और इसके बाद जब हम लोग बेचैन हो गए तब उसके नाम पर गए charndrawak थाने पर।
हम्म।
charndrawak थाने पर गए साहब, जब लगे कुल बात करने, कुल बात पूरा हकीकत बताए, लेकिन बोला कि भग जाओ यहाँ से, ऐसे ऐसे तो बहुत लोग आते हैं हमारे यहाँ, कौन साबुत है, लड़की है नहीं, वो है नहीं, तो हम कौन आपका बात सुने, भग जाओ यहाँ से।
हम्म।
तो हम लोग साहब चले आए, वहाँ से चले आए।
ओ।
फिर इसके बाद तीसरे दिन जो है कि लड़की आई, तब जो है कि सारी बात बताई। फिर लड़की साथ में लेके गई एफ आई आर लिखाने के लिए, लेकिन कोई नहीं सुना। तो हम यही कहना चाहते हैं कि हमारे लड़की को हक और हमारे नाती को हक पूरा मिलना चाहिए और उसके साथ हक मिलने के बाद उसके साथ हम नहीं जा, उसके साथ नहीं छोड़ेंगे लड़की को। वो धमकी और यहाँ घरे भी आके देता है और बोलता है कि जहाँ भी बिरहा गाओगे वहाँ भी हम तुमको मार डालेंगे, तो उसके साथ लड़की नहीं जाएगी, हमारे घर रहेगी, हम तो सब्ज़ी बेच के खिला रहे हैं, बस यही बात।
अच्छा, आप सब्जी बेचते हैं।
हाँ साहब, हम सब्ज़ी बेचते हैं।
अच्छा चाचा, जब ऐ- ऐसा हुआ, जब आपने सुना कि बिटिया के साथ ऐसा ऐसा हो गया है, तो फिर आपने स्वीकारा बेटे को अपने?
हाँ क्या कर रहे साहब, लाचार हो गए, कहाँ जाएगी, कहाँ जाएगी भाई, कहाँ डिड़ियाएगी, अगर हम छोड़ देते हैं तो कहीं जहर खा के मर जाएगी, तो इसलिए हम साहब अपना लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल। आपको पता चला कि ए, बिटिया के साथ ऐसा ऐसा हुआ है, यानी कि ए,
हाँ पूरा पूरा पता चला, जब वो आए तो पूरा पता, पूरा हकीकत बताए, तो पूरी बात जान करके फिर भी हम अपना लिए, इसलिए कि भाई हमारे तन का जन्मा है।
हम्म। हम्म। बच्चा है, खून है अपना।
हाँ इसलिए साहब और कुछ नहीं कहते हैं, हम यही समाज से कहते हैं, साहब से कहते हैं कि हमारे बेटी को हक मिलना चाहिए और नाती को, और हक मिलने के बाद और उसके साथ नहीं रहेगी बस।
अच्छा चाचा, ए, जो नाती है आपका, ए, उसको लेकर लोग बाग तरह तरह की बातें भी करते होंगे, ताने मारते होंगे,
हाँ बहुत बहुत पूरा सब नाती के तो मरते हैं साहब, हम लोग के भी कहते हैं साला आयरे के साथ तुम्हारी लड़की भग गई, ऐसे कही वैसे की, बच्चा पहला पैदा कर ली और इसके बाद जो है कि वो ठुकरा दिया, आप कहाँ जाओगे, ऐसे ऐसे हरकत मिलती है साहब, लेकिन क्या करें।
तो क्या कहना चाहेंगे शासन प्रशासन से आप?
हम कहने चाहते हैं साहब यही कि उसको हक मिलना चाहिए और जो सच्चाई मिलना चाहिए।
हम्म। और जो सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ जी हैं, क्योंकि ए, उनका ज- कहना है कि महिलाओं को लेकर उन्होंने विशेष कानून भी बनाए हैं और तमाम महिलाओं को लेकर जो है कानून बनाए गए हैं। और ऐसे में सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ जी का कहना है कि किसी भी तरह से uttar pradesh में अशांति व्यवस्था नहीं होने पाएगी और शासन प्रशासन को लेकर उनका जो लाइन आर्डर है वो काफ़ी अच्छा है। तो उनसे क्या गुहार लगाना चाहेंगे आप?
हम यही गुहार लगावा चाहते हैं साहब कि अच्छी से अच्छी, कड़ी से कड़ी सजा देना चाहिए उसको।
हाँ।
और इसके बाद जो है rajesh yadav भाग रहा है, मिल नहीं रहा है। बहुत मीडिया वाले से साहब लोगों से बहुत हाथ जोड़ के निवेदन है हम कि जल्दी से जल्दी उसको पकड़िए, हमारा न्याय दीजिए।
तो rajesh yadav ने पहले नहीं बताया था कि मैं शादीशुदा हूँ?
नहीं साहब, कोई बात ही नहीं था हम लोग से, ये तो झांसी दे दिया ना हम लोग को, हाँ फंसा दिया हम लोग को, हाँ फंसा करके ऐसा काम किया है।
झांसा देकर जो है। हाँ।
तो हम तो यही कह रहे हैं, हाथ जोड़ से निवेदन है कि उसको जल्दी से पकड़ के हमारे सामने करिए साहब, उसको एक बार हम भी देख लेते कि कैसा है वो आदमी।
चलिए ठीक, अभी तक आपने देखा भी नहीं?
नहीं देखा हूँ, लेकिन फिर से देखना चाहता हूँ।
अच्छा।
हाँ देखना चाहता हूँ ये कि वो मिल जाता था हमको सब जो हमारे दिल में है उसको कर लेते।
चलिए ठीक है दोस्तों, समय का अभाव है और ये बेचारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी जीने के लिए सब्जी का ठेला लगाते हैं, तो अभी जा रहे हैं सब्जी बेचने के लिए, तो हम उनको जाने देते हैं, उनका ज़्यादा समय नहीं लेते हैं क्योंकि उनका नुकसान ना हो और अ, जो उनका जीविका है, अपने जीविका के संसाधन के लिए सब्जी का ठेला लगाते हैं, तो उनको हम रोकते नहीं हैं।
हाँ हाँ
माता जी हमारे साथ हैं, माता जी से जान लेते हैं दरअसल पूरा मामला क्या था। क्या नाम हुआ माता जी?
बिमला।
हाँ, ए, kusum raj आपकी बेटी हैं।
हाँ, हमार लड़की है।
ठीक है।
तो ये कब भवा माई ये सब, तो के कब पता चला कि बिटिया के साथ ऐसे ऐसा भवा?
वो है।
दो हज़ार नौ से।
दो हज़ार नौ से।
2009 में पता चला कि ऐसा ऐसा हुआ है।
हाँ, दो हज़ार नौ। हाँ, घरे से आयल गाड़ी लेके लिया गयल।
हाँ, कौन लिवा के गया?
लिया rajesh yadav.
हाँ, क्या कह के लिवा गया था?
लिया गए न कह के कि हम जात हला प्रोग्राम करे, रिकॉर्डिंग कराब।
हाँ। हम्म।
तो रिकॉर्डिंग का के बहाना लिया गए ना, तो बाद में हमने बहुत मने कहली कहली है लड़की हमार ना जाए।
हम्म।
तो कहे नहीं चाचा ऐसा है चाची कि हम पे विश्वास ना है।
हम्म।
फिर उनका पापा बोलना कि हम साथ में चलेंगे, तो कहे चाचा तुम काहे जाबा, हम खुद ही लिया जात है विश्वास करा शाम तक ले लिया के छोड़ दे।
हम्म। हम्म।
जोते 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 पूरी रात बीत गई, नींद हराम हो गई, ताकते ताकते सुबह हो गयल, फिर दिन बीत गयल, फिर रात बीतल।
हम्म। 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 हम्म।
ओकरे दूसरे दिन लिया के घर पर छोड़ आई लड़की हमार।
हम्म। हम्म।
आई लड़की,
हम्म।
हाँ लड़की कहाँ आयल तो फिर के बाद में जोते जोते ना पता लगल तो गईली charndrawak थाने पर एफ आई आर कैली।
हम्म। हम्म।
एफ आई आर कैले के बाद में कौनो सुनवाई ना भई।
हम्म।
कही ऐसे ऐसे कुत्ता बिलार दुनिया के आते हैं थाने पर, रोज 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 आते हैं, यहाँ से भग जाओ, केस नहीं है, कुछ कहे हथकड़ा नहीं है, तुम आ जाते हैं थाने पर।
हम्म। ऐसे ऐसे कह रहे थे। हाँ। हाँ। हाँ।
फिर वहाँ से रोवत बिलखत सब चली अली।
हाँ।
अइले के बाद में का कहल जाए, चुमार के अपन रोवत गावत लड़की का राह जोहत बाड़ी कि आज अवले काल अवले, आज अवले काल अवले,
हम्म। तो
लेकिन लड़की हमार ना आई, ना आई लड़की। तो फिर जो है जो है जब दो साल के बाद लड़की हमार आई, पूरी कहानी बतावे लगल लड़की।
हम्म।
पूरी कहानी सुनले के बाद में फिर charndrawak लेके गईली।
हम्म। हम्म।
charndrawak लेके गईली, पूरी कहानी समय बतौली, तब वो धक्का मार के होने के भगा दहला पुलिस।
क्या कहें?
कहे हट जाओ यहाँ से, ऐसा ऐसा आदमी रोज आते हैं, रोज आते हैं, हम नहीं केस लिखते हैं, हट के जाओ यहाँ से।
हाँ।
वे दूसरे बार आए, तीसरी बार आए, ऐसे ऐसे बोलते हैं। रो रो के बिलख बिलख के सब लोग घरे आए। केराकत गईली, jaunpur गईली, charndrawak गईली, कोई हमारे का अधिकार ना मिले। वहाँ से चली अली। अइले के बाद में चुप मार के बैठली। जब हमन के कौनो निर्णय ना मिले तो मीडिया भैया वाले लोगन का हमन के साथ मिले, वही में हाथ जोड़ के विनती करत हैला हमने मीडिया वाला भैया योगी नाथ मोदी नाथ जी से कहते हैं कि हम लोग को लोग के बात मेरी बेटी का मेरी नाती का नहीं आई और हमसे कुछ ना, हम बेटी नाथ हम जनता जनार्दन से भीख मांगे थे।
हम्म। हाँ। दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि इस माँ के आंखों से छलकते आंसू साफ साफ बयां कर रहे हैं कि इस वक्त इन पर क्या बीत रही है और किस तरह से आप लोगों से न्याय की गुहार लगा रही है। तो दोस्तों इनकी मदद के रूप में आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं और शासन प्रशासन की पास तक पहुंचाए ताकि इनको न्याय मिल सके। तो माई जब तोके ई बात के पता चलल तू बिटिया के अपना ले लू।
हाँ। हाँ अपन बिटिया बना ले ला जांग पर लड़का हक देला।
हाँ।
तो माता पिता उसका पो, पोंछ के फेंक देते हैं, गोदी में बच्चा उठा लेना।
हाँ।
लेकिन मेरी बेटी न सुहागिन नहीं विधवा, मेरा करेजा फाट जाता जवान लड़की छाती बदाना आज वो लायक है तुम्हारी लड़की अपने घरे राज करती है।
सुन लीजिए दोस्तों, बहुत बड़ी बात माई ने कहा, रोते हुए बता रही है एक माँ कि आज मेरी मेरी बेटी ना तो विधवा है और ना ब्याही है। तो आप सुन लीजिए कि किस तरह से इस माँ की करुणा छलक कर इनके आंखों के जरिए, इनके आंखों से आंसू के रूप में निकल रही है और माँ की माँ की गुहार है कि मुझे न्याय दिलाया जाए। जिस तरह से मेरी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद की गई है और मेरी बेटी के साथ छल किया गया है और आज उसके साथ एक ऐसा कृत्य किया गया है कि आज हमारी बिटिया का तिरस्कार हो रहा है। समाज में लोग तरह तरह की बातें बोल रहे हैं और लोग तरह तरह के अफवाहें उड़ा रहे हैं उस बिटिया को लेकर। तो ये बतावा माई कि जे तोके देखा थन और बहन बिटिया देखा थन उनसे का कहबू कि ऐसे करब ठीक बा?
का कहब, सबकर बर्दाश्त करत है।
नहीं, जो देखा थन तोके और बिटिया जे तोके देखी वीडियो के माध्यम से, तो उनके का कहे चाहबू, कैसा करे चाहिए?
हम तो यह कहत है कि अपन बहन बिटिया बहुत समझ बूझ के कत्तो भेजिए, कहीं जाए मत दिया।
हाँ।
अब हमसे तो भूल हो ही गई बा, लेकिन पूरे जनता से भूल नहीं हो।
हम्म। तो अब ही का चाहत हूँ माई, तू लास्ट में बतावा।
लास्ट में यह चाहत है हम मोगी नाथ से बोलते हैं, योगी जी से बोलत है कि हम बिटिया का हमरे नाती का न्याय चाहिए और उस rajesh yadav को कड़ी से कड़ी सजाए चाहिए और हम एक आगे कुछ ना बोलब।
हाँ। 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 तो माई ए, ई बात के लेके कोनो खतरा उतरा भी है?
खतरा तो से बहुत है, रात रात के आते हैं, पढ़े में जाते लड़की तब वो डरी है, स्कूल जाता लड़की नाती तब वो डरी है, कहीं उठवा ले जाए, कहीं मार दें, कहीं काट दें, हम लोग के सबके डर है।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन का करल अचार पर के बैठल है सब है।
तो गाँव जवार के लोग माई बोलियो बोल सन।
हाँ गांव जवार तब हिता नाता गांव जवार घर परिवार सब ही ताना मेहना मारत है, लेकिन सबकर बात बर्दाश्त करत बाड़ी। का कहल जाई, कुछ कहे लायक नहीं है।
दोस्तों, कहा जाता है कि माँ की ममता का कोई था नहीं, आज उस माँ ने अपनी बिटिया को जन्मा है तो कहीं ना कहीं उसका अंश है, उसका खून है, उसके बावजूद उसकी बेटी के साथ ऐसा ऐसा कृत्य हुआ, लेकिन माँ बाप ने अपनाया। आज वह बिटिया इनकी जो एक लोक गायक है, biraha गायक है, वो आज अपनी माँ बाप के शरण में है, लेकिन अपने न्याय के लिए शासन प्रशासन की चौखट पर बार बार जाती, मत्था टेकती है, गुहार लगाती है, लेकिन उसकी सुनी नहीं जाती है, उसको न्याय नहीं मिल रहा है। और आए दिन ऐसे ऐसे कृत्य सामने आते हैं जिसमें कि यह सबसे बड़ा ऐसा जो है घिनौना कृत्य है, जिसको आपने सुना कि biraha जगत में बहुत बड़ा कलंक, बहुत ही बड़ी कालिक लग रही है। तो इसके बाद जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया कि पहले sudai ram yadav थे, वो भी एक biraha गायक थे, बहुत अच्छे कलाकार थे, लेकिन गांव में ही उन्होंने अपनी सगी चचेरी बहन से जो है शादी करके biraha जगत को कलंकित किया। और वहीं पर आज हम jaunpur से एक घटना आपको दिखा रहे हैं, जहां पर आपने देखा कि यहीं के रहने वाले एक biraha गायक rajesh yadav ने इस गाँव की ही दलित समाज की एक बेटी kusum raj का जीवन बर्बाद कर उसको गांव में, समाज में दर दर की ठोकरें खाने के लिए छोड़ दिया। अगर अकेली होती वह पीड़िता तो किसी तरह अपना जीवन यापन कर लेती, लेकिन उसकी कोख में उसने अपना अंश छोड़ दिया। आज उस बच्चे को लेकर वह समाज के तमाम ताने बाने सह रही है और तमाम जिंदगी जीने की जद्दोजहद में लगी है, तमाम जिंदगी जीने के नए नए रास्ते खोज रही है, शासन प्रशासन से न्याय की गुहार लगा रही है, बच्चे को न्याय दिलाने के लिए तमाम अथक प्रयास कर रही है, लेकिन उसकी कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही। तो क्या ऐसे ही समाज में होना चाहिए? समाज हमारा कहाँ जा रहा है? समाज सोया हुआ है। आखिर कब न्याय मिलेगा? क्या ऐसे ही समाज में होता रहेगा? तो दर्शकों, मैं आप लोगों से पुनः कहना चाहता हूं कि इस पीड़िता को न्याय दिलाने के लिए आप लोग आगे आएं और बता दें कि जनता जनार्दन होती है, भगवान का रूप होती है और आप लोगों ने बहुतों को न्याय दिलाया है। जब सबसे बड़े कांड alok maurya जैसे कांड में आपने उसका साथ देकर उसको न्याय दिलाने का काम किया है, तो इस पीड़िता को भी आप लोग न्याय दिलाने का काम करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये शासन प्रशासन तक और सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ जी तक पहुंच पाए और साथ ही शासन प्रशासन के आला अधिकारियों की नींद खुले, इस पीड़िता को न्याय मिले। और आप लोगों की राय क्या है कमेंट के रूप में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, आज की खबर बस यहीं तक रखते हैं, अगली खबर में जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।